खेसारी जी की तरफ से भी मीडिया वाइज ऑनलाइन इवन थे कि मैं आत्महत्या कर लूँगा।
भी बोले यूट्यूब
देखिए खेसारी जी के खिलाफ अगर राजकुमार जी बोल रहे हैं, भी माना जाना सा होता है कि यार खेसारी जी ही जॉली नेचर है, हंसमुख हैं और उनसे किसी को तो गलत इस्तेमाल तो हो रहा है ऑब्वियस।
खेसारी जी के साथ काम करने जी बहुत तो ना तकलीफ़ होती नहीं है।
काफ़ी उनके कभी सुसाइड FIR तक की नौबत ना आए।
नमस्कार, मैं हूं छोटू बाबू छपरा वाले और आप लोग देखना शुरू कर दिए हैं Bhojpuriya Tanatan. दोस्तों आज हमारे साथ है भोजपुरी की एक बहुत ही चुलबुली एक्ट्रेस, मैं नाम नहीं बताऊंगा, आप खुद गैस करें, मैं केवल क्लू दे रहा हूं, फेयर लवली गर्ल। आइए मैं आपसे बात कराता हूं।
आ, सबसे पहले प्रणाम हमने सभी भोजपुरी दर्शकों को, मैं आपके ritu singh और थैंक यू सो मच इतना अच्छा इंट्रोडक्शन के लिए। <laughs>
मैम, इस खूबसूरत लिबास में कुछ दर्शकों को बताएंगे?
आज ज़रूर बताऊंगी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि आज आर्मी फिल्म हम शूट कर रहे हैं, आज फर्स्ट डे है और हमने मुहूर्त किया, फिर हम गाने कर रहे हैं। तो गाने का ये लिबास है, ये कॉस्ट्यूम है, इसके बाद फिर चेंजेस हैं एंड आप देख सकते हैं कि जस्ट न्यूली मैरिड एक लड़की है और वो एक रोमांटिक सॉन्ग चल रहा है हमारा।
आपके साथ पोस्टर में दिनेश जी दिख रहे हैं, दिनेश जी के साथ अभी आपने कोई काम फिल्म में काम किया है कि नहीं अब तक?
हाँ। हाँ, मैं दिनेश जी के साथ दो प्रोजेक्ट्स कर चुकी हूँ। इससे पहले जिगर फिल्म जो सुपर ब्लॉकबस्टर रही है और एक हीरो वर्दी वाला एक वेब सीरीज़ किया था मैंने, तो आई थिंक ये तीसरा प्रोजेक्ट है मेरा।
तो इस फिल्म में आपका किरदार दिनेश जी की वाइफ का है, कि क्या पॉजिटिव निगेटिव कुछ बताएं दर्शकों को?
हम्म। देखिए, मैं एक ऐसी ऐसी जो वाइफ है उसका किरदार निभा रही हूँ और एक आर्मी जो एक मिलिट्री में जो एक पर्सन है उनकी वाइफ कैसे डेडिकेटेड होती हैं, कैसे सपोर्टिव होती हैं, तो ऑब्वियसली ये बहुत पॉजिटिव है। एंड एक इंडियन वुमेन कैसी होती हैं और उसका ही किरदार है जो बखूबी से एक समर्पण भाव, परिवार को बांध के रखना एंड प्रेम और एनी मतलब जो बैकबोन होता है ना एक लेडी होती है वो बहुत पॉजिटिव है, वो मेरा किरदार है।
2021 में कौन-कौन सी फिल्में आपकी आ रही है?
देखिए, बहुत सारी फिल्में हैं पेंडिंग जो लॉकडाउन के जस्ट पहले हमने शूट करके रखी हैं, तो काफ़ी फिल्में हैं जैसे बापजी है, इसके गाने धीरे धीरे हम आ रहे ला रहे हैं मार्केट में और ट्रेलर आउट हो चुका है। बापजी है, वंश है एंड अभी बबलू संग बबली शूट किया है, हेलो पापा मेरे पापा की शादी में ज़रूर आना एंड वादा रहा तुमसे एंड ये भागवत गीता, ऐसी तमाम फिल्में हैं जो आपके लिए हैं, जो हमने तैयार की हैं।
फिल्म के डायरेक्टर सुजीत जी हैं, उनके बारे में आप क्या कहना, इतने मजे हुए डायरेक्टर भोजपुरी इंडस्ट्री में।
कि सुजीत जी जैसे डायरेक्टर जो बहुत ही बड़े बड़े प्रोड्यूसर्स डायरेक्टर जो इस कह सकते हैं कि जिनके प्रोडक्शन से, जिनके डायरेक्शन से हमारे स्टार स्टार बने हैं, तो उनके अगर निर्देशन में मुझे काम करने का मौका पहली बार मिल रहा है तो मेरा गुड लक है, क्योंकि देखिए, मैं नहीं कह रही कि बहुत मेहनत करके मैं ही आई हूँ, सभी मेहनत करके आए हैं यहाँ पे। और मुझे लेकिन अब मौका मिला पिछले पाँच सालों में। अभी सुजीत जी ने मुझे नोटिस किया और मुझे पता नहीं क्या समझ के उन्होंने कॉल किया कि रितु ऐसा किरदार है दिनेश जी के अपोजिट है, तो इससे अच्छा blessed moment I think is a dream project किसी भी एक्ट्रेस के लिए अभी इंडस्ट्री में दिनेश जी के साथ काम करना, खेसारी जी के साथ काम करना, पवन जी के साथ काम करना, it's a very big opportunity. तो मैंने जब सर आंखों पे लिया, मैं बहुत ब्लेस्ड फील करती हूँ कि मुझे ऐसा किरदार मिला। एंड सीरियसली, हालांकि मैं अपने इस काबिल समझती नहीं हूँ, लेकिन uh, ईश्वर ने मुझे, मैंने जितना वक्त अपने करियर में अपने सीखने को दिया था एक्टिंग के विषय में, तो वो चीज़ें अब सज रही हैं, अब मौका मिल रहा है ईश्वर की दया से और आप लोग की दया से। तो I wish कि आगे मौका मिले, let's see.
Ma'am एक लास्ट सवाल है, अभी खेसारी जी के ऊपर राजकुमार पांडे जी ने FIR दर्ज किया है, इस बारे में आपका क्या कहना है?
हाँ जी, सीरियसली मुझे नहीं पता इस बारे में।
मैम सीरियसली मैटर हुआ है, तमाम न्यूज़ चैनल, एबीपी न्यूज़ देखिए, चाहे जी न्यूज़ देखिए, इंडिया टीवी देखिए, ऑल सोशल मीडिया पे देखिए, FIR दर्ज किया है, उसकी कॉपी भी हमारे मोबाइल में अभी है।
देखिए, मुझे सच में इस बारे में कुछ नहीं पता because मैं अपने शूट में बिज़ी थी भागवत गीता में और वहाँ पर नेटवर्क इशू बहुत था। लेकिन अगर हाँ कुछ चीज़ें चल रही थी बीच में, अब जिस बात के पहलू तक नहीं जाएं तब तक हम क्या बोल सकते हैं, because काफ़ी ऐसे इंटरव्यूज़ देखे थे राजकुमार पांडे जी की तरफ से भी, खेसारी जी की तरफ से भी, media wise, online, even YouTube तक लाइव आके लोग बोले, वो लाइव आप विश्वास नहीं करेंगे मैं देख नहीं पाई हूँ। लेकिन अगर FIR तक बात पहुँच गई है तो ऑब्वियस कुछ होगा ऐसा जो नहीं होना चाहिए।
राजकुमार जी का कहना है कि मैं खेसारी का नाम लेके आत्महत्या कर लूँगा, ऐसे लाइव आके फेसबुक पे से बोले।
देखिए, ये बात तो मैंने भी सुना था, खेसारी जी भी बोले थे कि मैं आत्महत्या कर लूँगा। देखिए आत्म
खेसारी जी जो बोले हैं वो अलग है, राजकुमार जी बोले हैं वो अलग है।
देखिए मैं क्या बोलूँ, I think industry की पर्सनल बातें मीडिया में नहीं आनी चाहिए, सबसे पहली बात मेरा मानना है। क्योंकि देखिए सभी लोग परेशान हैं। आपको क्या लगता है कि मैं इवन पर्सनली परेशान हूँ, ऐसे कई लोग परेशान हैं जो आत्महत्या तक शायद सोच सकते हैं। मैं क्या बोलूँ, अभी कुछ वो मतलब नहीं है बोलने का, लेकिन वहाँ तक थॉट जाता है किसी न किसी के माध्यम से। अगर आपको यहाँ तक थॉट आती है तो ऑब्वियस आपकी पर्सनल चीज़ें हैमर हो रही हैं। तो अगर खेसारी जी के खिलाफ अगर राजकुमार जी बोल रहे हैं, FIR तक बात नहीं आनी चाहिए, लेकिन मेरा मानना है कि आपसी समझ से मिलजुल के बात करके मामला सुलझ जाए, क्योंकि राजकुमार पांडे जी छोटे मोटे डायरेक्टर नहीं हैं, वो बहुत ही I think it's like top most directors. और हम मेरी मैंने खुद उनके साथ काम किया हुआ है and it was like a big opportunity. मेरा सौभाग्य था कि उनके प्रोडक्शन में जो भी कोई काम करता है, इट, मतलब अच्छा लगता है कि वो एक एक माना जाना वो है। खेसारी जी के साथ काम करने भी माना जाना सा होता है कि यार खेसारी जी के साथ काम कर रहे हैं, राजकुमार पांडे जी के साथ काम कर रहे हैं, ऐसा होता है। लेकिन अगर दोनों अगर लड़ गए तो हम एक परिवार का हिस्सा हैं, हमें तकलीफ़ होती है कि आप लोग प्लीज़ मत लड़िए। बस ये मैं बोल रही हूँ कि FIR अगर हुआ है तो I wish, मेरी यही कामना है कि वो सुलझ जाए, मामला सॉल्व आउट हो जाए एंड बात आगे ना बढ़े।
आपने खेसारी के साथ पाँच छः फिल्में का जिक्र किया, खेसारी जी किस प्रकार के इंसान हैं? आपको लगता है कि वो आत्महत्या कर सकते हैं? वो बोल रहे हैं कि मुझे सुशांत सिंह राजपूत बनने पे मजबूर किया जा रहा है।
देखिए मैं क्या बोलूँ, सच में अगर मुझे इस बारे में पता होता तो मैं टिप्पणी ज़रूर करती, लेकिन अ, मुझे लगता है कि खेसारी जी किस हिसाब, किस किस्म के इंसान हैं, आपने पूछा। देखिए, मेरा काम होता है एक्टिंग करना, मेरा काम है एक्टिंग करना। मैं सेट पे आती हूँ, वो बहुत ही सपोर्टिव एक्टर हैं। खेसारी जी बहुत ही जॉली नेचर हैं, हंसमुख हैं और उनसे किसी को तकलीफ़ होती नहीं है। ऑन सेट किसी को तकलीफ़ नहीं होती है। ऑफ सेट क्या होता है I don't know कि मेरा, क्योंकि मेरा उनसे कनेक्शन रहा ही नहीं कभी ऑफ सेट। सेट पे इतने अच्छे से काम निकलता है हंसते खेलते, तो एज अ इंसान मैं सपोर्टिव ही मानती हूँ। और जब भी मुझे प्रॉब्लम हुई है तो मैं कभी सामने से, मेरे पास, मेरे साथ एक प्रॉब्लम भी हुई थी तो मुझे खेसारी जी, काजल जी सामने से कॉल किए थे कि कुछ भी होगा तो प्लीज़ बताना, and they are the most senior. तो मेरे लिए अच्छा लगा था कि चलो यार पूछा तो सही। तो मैं ऑब्वियस पॉजिटिव एक ग्राफ है उनका मेरे।
खेसारी जी का कहना है कि मुझे इंडस्ट्री से इतना परेशानी झेलना पड़ रहा है, कुछ लोग मेरे नाम का गलत इस्तेमाल कर रहे हैं।
हाँ, देखिए, सब नाम का गलत इस्तेमाल तो हो रहा है ऑब्वियस। काफ़ी उनके कभी कभी सुनने में आता है गानों को लेके, कॉपीराइट को लेके और पर्सनल कॉल्स जो भी है, पर्सनल मैटर्स को लेके हाईलाइट करना, उनसे जुड़े हुए लोग जब डिटैच होते हैं वो प्रॉब्लम क्रिएट करते हैं, जो अटैच होते हैं वो बटरिंग करते हैं। तो ये तो नियम है, ये जग है, ये संसार ऐसे ही चलता है कि मुझे लगता है कि मतलब की दुनिया है। अगर आप बड़े होते हैं, आगे बढ़ते हैं तो दुश्मन होते हैं एंड uh, आपका फ़ायदा काफ़ी लोग उठाना चाहते हैं। मैं चाहती हूँ कि अपने माध्यम से मैं बहुत इज़्ज़त करती हूँ खेसारी जी की, because he is my most senior और बहुत मेरे फेवरेट एक्टर हैं, कि प्लीज़ अगर ऐसा आप सोच रहे हैं तो ऐसा मत सोचिए कि सुसाइड तक बात अगर आ रही है तो उसको प्लीज़ सॉल्व, उनके इर्द गिर्द लोगों को सपोर्ट करना चाहिए कि ये जो उनका परिवार है, पर्सनल के बच्चे हैं, बीवी हैं, उनका करियर है और इतने लोगों को सपोर्ट करते हैं जब भी कोई विपदा आती है। वही नहीं करते, बाकी सब करते हैं, लेकिन सुसाइड की बात कैसे, मुझे पच नहीं रही कि वो ऐसा कर सकते हैं।
सिंगल से डबल कब हो रही है?
<laughs> सिंगल से डबल मतलब क्या शादी?
जी जी मैडम।
अच्छा अच्छा, शादी I think मैं अभी तो करियर पे ज़्यादा ध्यान है मेरा, और शादी जब होगी तो ऑब्वियस जग जाहिर होगा, कुछ छुप के नहीं होगा। एंड अभी तो नहीं प्लान है शादी का।
किस प्रकार के लड़के आपको चाहिए शादी के लिए?
लड़के नहीं चाहिए, एक ही लड़का चाहिए। आपको पता है मैं कहाँ से हूँ?
जी मैडम।
मैं गोरखपुर से हूँ और मेरा होम टाउन बक्सर है।
जी मैडम। अच्छा,
तो मैं बहुत एडवांस नहीं हूँ और मैं बॉयफ्रेंड में बिलीव नहीं करती। <laughs> मैं बस ये बिलीव करती कि अगर मेरा मुझसे पर्सनली पूछा जाए कि लड़का कैसा चाहिए, तो हर एक लड़की का जो यूपी बिहार से बिलोंग करती हैं और भी कहीं से, जो जिसका होता है ड्रीम बॉय, तो होता है कि आप जो आपको समझ सके, जो आपको बहुत सारा प्यार दे सके, आपकी फैमिली को सपोर्ट कर सके और आपको आपसे मिल के कदम से कदम मिला के जीवन में चल सके। एंड बस और क्या चाहिए एक लड़की को।
दर्शकों, मैं आपको बता दूं कि रितु जी अभी सिंगल है, मौका है, आप कोशिश कर सकते हैं। मैम, जाते जाते दर्शकों से क्या कहना चाहेंगे?
मैं दर्शकों से अपने बहुत बहुत प्यार करती हूँ और उन्हें कोशिश करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इंस्टाग्राम से लेके सोशल मीडिया से लेके मैं आप सबसे बहुत प्यार करती हूँ। और ज़रूरी नहीं है कि आप बॉयफ्रेंड होंगे, हस्बैंड होंगे तो ही, because ये पॉसिबल नहीं है, ये होना तो किसी एक को ही है। तो लेकिन मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ, I know आप भी मुझसे बहुत प्यार करते हैं, ये लड़ाई लगवा रहे हैं। <laughs> और अगर ऐसा होगा तो मैं ज़रूर आप सबसे शेयर करूँगी और आप सभी सभी चाहेंगे कि मैं खुश रहूँ अपनी ज़िंदगी में। और आप सबकी दुआएं जैसे कि मुझे मिलती हैं ऐसे आपके कमेंट बॉक्स में, तो सब चाहते हैं कि आप खुश रहें पर्सनली, और दुश्मन चाहते हैं मैं खुश ना रहूँ। ऐसे कई कई हैं इंडस्ट्री में लोग, लेकिन it's okay. मैं सबके लिए दुआएं मेरे लिए मेरी तरफ से हमेशा रहती हैं और आप सबकी दुआएं मेरे साथ रहें, ईश्वर की दुआएं सबके साथ रहें कि सुसाइड FIR तक की नौबत ना आए। लेकिन कुछ ढीठ लोग होते हैं, FIR करना पड़ता है। और मेरे साथ भी ऐसा हुआ कि मैंने भी खुद FIR किया हुआ है, एक नहीं दो नहीं कई। तो ऐसे लोग होते हैं, क्योंकि मैंने खुद कैसे मैं समझ सकती हूँ। लेकिन इंडस्ट्री के समझदार लोग अगर एक दूसरे पे FIR कर रहे हैं, शिकायत दर्ज कर रहे हैं, तो that's not good. क्योंकि एक इलिटरेट कोई कोई गंवार इंसान आपको परेशान करता है तो चलो नहीं मान रहा है तो उसके चक्कर में आप चलो फाइट कर सकते हो, लेकिन इंडस्ट्री के दिग्गज लोग आपस में लड़े तो इंडस्ट्री कहाँ जाएगी। तो ये मुझे दुख हुआ सुन के।
इस बार होली पे क्या प्लान है, कुछ अलग प्लान?
इस बार होली पे मैं यहीं हूँ आपके आर्मी के सेट पे, और हम जैसे कि गाना कर रहे हैं और I think अट्ठाईस उनतीस तक हम यहीं शूट कर रहे हैं। अगर मौका मिला तो घर भाग जाऊँगी।
Thank you ma'am.
Thank you so much.
दोस्तों, ये थे हमारे साथ fair lovely girl Ritu Singh ji. आप बने रहिए हमारे साथ, क्योंकि बड़ी खबर आपको यही मिलेगी।